जिस देश में तिहाड़ी न्यूज चैनल चलाता हो और बलात्कारी पैरोल पर आते हो, उस देश का कभी विकास नहीं हो सकता, क्योंकि इस देश में जाति और धर्म के नाम पर वोट दिया है तो ऐसे बलात्कारियों को हम धार्मिक गुरु मान लेते हैं। इस गेंडे हाथी की शकल देखो, ऐसा लगता है कि भालू प्रजाति का अंतिम सरदार है ये। ये जो फोटो आप देख रहे हो यह Gujarat के Vadodara की हरनी झील का है, जिसमें कल 14 लोग डूब के मर गए। उन 14 में से तो 12 बच्चे थे जिनकी उम्र 8 से 14 साल रही होगी। पता नहीं उनमें से कौन कल बड़ा होकर अटल बिहारी बनता, अब्दुल कलाम बनता, अंबेडकर बनता, लाल बहादुर शास्त्री बनता, किसको पता था यार। मर के चले गए बच्चे और हम में से किसी को कोई फर्क भी नहीं पड़ता। और फर्क पड़े भी क्यों, कौन सी हमारी संतानें मरी हैं। जब हमारी संतानें मरेंगी तब हम ये प्रश्न पूछेंगे कि यहां इतनी बड़ी लापरवाही कैसे हुई, ये सुरक्षा में चूक कैसे हो गई। और हकीकत यह है कि हमें यह प्रश्न पूछने का भी अधिकार नहीं है कि सुरक्षा में चूक कैसे हो गई, क्योंकि वोट ना तो हमने विकास के नाम पर दिया है और ना ही हमने अपनी सुरक्षा के नाम पर दिया है। हम वोट देते हैं धर्म और जाति के नाम पर, वो हमें दम से मिल रहा है। और जिनको हम चुनकर भेजते हैं उन्हें हम अपना जीजा और माई बाप समझने लगते हैं। मन में धारणा बन जाती है कि वो जीजा है, माई बाप है, उनसे कुछ कहना नहीं, नहीं तो उन्हें बुरा लग जाएगा। और ये हरामखोर जातियों का सहारा लेकर हम लोगों के सर पर नाच रहे हैं। और अधिकांश जो राजनीति में जा रहे हैं वो लुच्चे, लफंगे, झूठे, मक्कार, बलात्कारी हैं। और इनको हम चुनकर संसद और विधानसभा में भेज रहे हैं जो हमारे लिए नीतियों का निर्माण कर रहे हैं। तो वो कैसी नीति बनाएंगे? वो ऐसी नीति बनाएंगे कि उनके बच्चे विदेश पढ़ें और हमारे बच्चे डूब के मर जाएं और बाद में आके बोल देंगे हमें बड़ा खेद है, हम मरने वालों को 2 लाख रुपए और घायलों को 50,000 रुपए देंगे। ये हैसियत है हमारे बच्चों की। पैदा करो, 2 लाख में मार डालो, बेच दो। जब गरीबी सताने लगे तो बच्चों को मारो, 2 लाख रुपए मिल जाएंगे। ये घटना इसलिए हो गई, एक स्कूल है Vadodara में, न्यू सनराइज स्कूल, उसने बच्चों को पिकनिक कराने का प्लान बनाया। उसके लिए उसने एक कंपनी चुनी जिसका नाम है फन टाइम एरिना कंपनी, और झील चुनी गई हरनी झील। अब इस हरनी झील में जब ये गए घूमने के लिए तो इस हरनी झील का देख रेख कौन कर रहा था? केडिया नाम की एक कंपनी। अब इसमें जिम्मेदार कौन? क्योंकि बच्चे जो मरे हैं वो लापरवाही से मरे हैं। जिस नाव में बच्चे बैठकर घूमने गए थे उसकी क्षमता 16 थी, उसमें 30 से ज्यादा लोग बैठ गए। किसकी जिम्मेदारी है?
साला रैली होती है तो प्रोटोकॉल के नाम पे बड़ी बड़ी रेलिंग्स लगा दी जाती हैं जिससे कि प्रोटोकॉल ना टूट जाए, नेता को कोई नुकसान हो। तुम्हारी जान जान है और इन बच्चों की कोई जान नहीं है। यहाँ कोई प्रोटोकॉल नियम नहीं काम करता क्योंकि हम उसकी एक्सरसाइज नहीं करते। अभी आएंगे साले चमगादड़ की तरह बाहर निकलेंगे, कौन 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 करेंगे, हमें संवेदनशीलता है, हम अब हाई लेवल कमेटी बैठाएंगे और अगली बार ऐसी घटना नहीं होगी। अरे झूठे हैं सब ये, और उसमें हम लोग भी शामिल हैं क्योंकि हमको कोई फर्क ही नहीं पड़ता। उनके घर में खड़ा होकर देखो जिनके बच्चे मरे हैं, ये कान बहरे हो जाएंगे उनकी आवाज सुनते हुए, दिल दहल जाएगा उन आवाज में जिनके घर में बच्चे मरे होंगे। ये लापरवाही का नतीजा है और लापरवाही इसीलिए हो रही क्योंकि हम कुछ सीखते नहीं हैं। और इसके मुझे दो कारण समझ में आ रहे हैं कि ये घटनाएं क्यों नहीं रुक रही। पहला, हम इतिहास से नहीं सीख रहे हैं। दूसरा, हमारे देश की मीडिया जो सच्ची खबर नहीं दिखा रही है। इतिहास से क्यों नहीं सीख पा रहे हैं सर? जैसे अरे इसी Gujarat के सूरत में एक कोचिंग में आग लगी थी। जब वो आग लगी थी बच्चे छत से कूद रहे थे, मरे थे बच्चे वो, तब आए थे, बाहर निकले थे, हमें बड़ा दुख है, हम दुख प्रकट करते हैं, इसकी जांच की जाएगी, नियम कानून बनाए जाएंगे और हाई लेवल कमेटी बैठाई जाएगी। 4 दिन भौ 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 भौ, उसके बाद फिर खत्म। फिर कुछ समय के बाद मोरबी का हादसा हो गया, हम आके दुख प्रकट करते हैं, हम घायलों को इतने रुपए देंगे, मरने वाले को इतने रुपए देंगे, भौ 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 भौ, हाई लेवल कमेटी बैठाई जाएगी। 4 दिन अखबार में आया, हम फिर से गुम हो गए। अरे जिस देश की जनसंख्या इतनी ज्यादा हो वहां जान की क्या कीमत है? जान की कीमत तो केवल बड़े बड़े बिजनेसमैन और भ्रष्ट नेताओं, बड़े बड़े अधिकारियों की है। आम जनता, हम लोगों का जन्म इसलिए नहीं हुआ कि लोग हमें याद करें, हमारा जन्म हुआ जनसंख्या गणना करने के लिए, 5 किलो अनाज खाने के लिए, रैलियों में लाइन में लगने के लिए, मंदिरों के मस्जिदों के घंटा बजाने के लिए, पूजा दरगाह करने के लिए, बस इससे तो हमारा जन्म नहीं हुआ है। अरे मर जाओ, 2-4 लाख रुपए ले जाओगे, फोटो खिंचवा लेंगे, इससे ज्यादा क्या होगा। ऐसा नहीं कि मैं केवल Gujarat की घटनाएं बता रहा हूं, झारखंड में एक रोपवे घटना हुई थी, हाई लेवल कमेटी बैठाएंगे। बिहार में नाव हादसा हुआ, हाई लेवल कमेटी बैठाएंगे। गया घाट में नाव पलटी, हाई लेवल कमेटी बैठाएंगे। ट्रेन हादसा हुआ, हाई लेवल कमेटी बैठाएंगे। बलिया में 4 लोग मर गए, हाई लेवल कमेटी बैठाएंगे। पता है ये सब क्यों हो पा रहा है? क्योंकि हम इतिहास से नहीं सीख रहे हैं, पहला कारण। बस लंबी लंबी नेता, हमारे देश के नेता सरेआम झूठ बोल जाते हैं और हम उसको आदत हो गई हमको, हमें मालूम है कि नेता झूठ बोल रहा है, कुछ नहीं करेगा, तो उन्हें कोई फर्क थोड़ा पड़ता है। इन लोगों के बयान सुनना घटनाओं के बाद किसी के चेहरे पे सिकन तक नहीं दिखेगी, चाहे वो एसडीएम हो, डिप्टी कलेक्टर हो, कोई हो, ऐसा लग रहा है कि मर गए, मर जान दो बस, हमने वो ठीक है, हम देखेंगे, जांच बैठाएंगे, ऐसा करेंगे वैसा करेंगे। अरे क्या फर्क पड़ता है। देखिए जान की कीमत इनके बच्चों की है। इस देश में किसानों की फसल की कोई कीमत नहीं है, महिला की आबरू की कोई कीमत नहीं है और छात्रों की जवानी की कोई कीमत नहीं है। कीमत तो केवल है नेताओं के वोट की, व्यापारियों के नोट की और इस देश में नेताओं के बच्चों की। बस उनके बच्चों को खरोच नहीं आनी चाहिए, धूप नहीं लगनी चाहिए। अरे गुलाम पैदा हुए हो तुम लोग, और राजा महाराजा हैं, नेताओं के लड़के विदेश पढ़ पढ़ के आएंगे तभी तो गुलामी करेंगे तुम्हारी, तुम उनकी गुलाम हो, गुलाम हो सब। एक गुलाम चिल्ला चिल्ला के बोल रहा है, इसमें कई गुलाम तो मानसिक रूप से होंगे जो नेताओं को अपना बाप समझ रहे हैं, उन्हें लगता है कि यही मेरा माई बाप है, साला इसके बारे में कैसे बोल दिया। इस चिलगोजे को देखो, ये कह रहा है कि ये जो मरे हैं इसमें टीचरों की जवाबदारी है। इसकी इतनी हिम्मत नहीं है ये सिस्टम के ऊपर आवाज उठा दे। पता ये क्यों हो पा रहा है? हमारे देश की जो मीडिया है ना वो खत्म हो चुकी है। खैर मीडिया कहना ही ठीक नहीं रहेगा, अब तो ये दल्ले हो गए, दलाल हो गए हैं, क्योंकि इन लोगों को पैसा मिलता है, बड़े बड़े बंगलों में रह रहे हैं, इनके बच्चे भी विदेश पढ़ रहे हैं, और ये कौन सा हमारे साथ उठना बैठना करना है, इनको एसी में रहना है, जो मर्जी है बोलो, और बेशर्मी से पैसा कमा रहे हैं तो कितनी गाली दे लो, क्या फर्क पड़ता है। जिस देश में तिहाड़ी न्यूज चैनल चलाता हो और बलात्कारी पैरोल पर आते हो, उस देश का कभी विकास नहीं हो सकता, क्योंकि इस देश में जाति और धर्म के नाम पर वोट दिया है तो ऐसे बलात्कारियों को हम धार्मिक गुरु मान लेते हैं। इस गेंडे हाथी की शकल देखो, ऐसा लगता है कि भालू प्रजाति का अंतिम सरदार है ये। ये किस एंगल से धर्मगुरु लग रहा है? पर इसके जो अंधभक्त होंगे, जो इसको माई बाप मान रहे होंगे, उनको बुरा लग रहा होगा कि ये टीचर इनके बारे में ऐसा क्यों बोल रहा है। सतकाम करके जेल में नहीं गया, बलात्कार करके जेल में गया है। पर इस सिस्टम जो फालिस मार चुका है इस सिस्टम को, ये दलाल सिस्टम, ये वोट का भूखा सिस्टम, उसे मालूम है कि अगर ये हरामखोर बाहर आएगा तो वोट मिलेंगे उस सरकार को जो इनको बाहर लेकर आई है। जिस देश में तिहाड़ी न्यूज बताता हो, जिस देश में बलात्कारी पैरोल पर घूमता हो, जिस देश में भगवा धारण करके भगवा का नाम खराब करने का काम किया जा रहा हो, ये पतंजलि का ठगदेव बाबा, ये कहां से बाबा हो गया? और मैं हिंदू के रूप में इसका विरोध कर रहा हूं कि भगवा का रूप प्रयोग करके हमारे हिंदू धर्म का नाम बदनाम कर रहा है। यहां पे लिखा है Nepal to Patanjali recall 6 product of inferior quality. और ये ठग बाबा यहां पर भगवा पहने खड़ा हुआ है, तो इसमें भगवा की बेइज्जती है। और ये भगवा के नाम पर हम लोगों को मूर्ख बना रहा है और हम मूर्ख बन रहे हैं, क्योंकि हमें धर्म और जाति के नाम का चश्मा पहना दिया गया। हम सोच ही नहीं पा रहे कि हमारे साथ कितना गलत हो रहा है। इसमें हम और हमारे बच्चे सफर कर रहे हैं। ये आएंगे, चार भाषण देंगे, चले जाएंगे, अंदर जाके मस्ती मारेंगे ना, कोई फर्क नहीं पड़ता तुम्हारे बच्चे मर गए कि जी गए। इस देश में ये देखिए, ऐसा नहीं केवल ये तो खैर बुढ़ापे में जवानी आ रही है इसको। ये देखो, ये पॉप बलात्कार के आरोप में, ये मौलवी बलात्कार के आरोप में। जिस देश में संत गुरु बलात्कार के आरोपी हों, जिस देश में राजनेताओं के ऊपर बलात्कार और शोषण के आरोप लगते हों, उस देश में तुम महिलाओं को कितना सुरक्षित समझ सकते हो, उस देश में बच्चों को कितना सुरक्षित समझ सकते हो? सुरक्षा के नाम पे जीरो है, क्योंकि बलात्कारी खुद सिस्टम में जाके बैठ गए हैं, तो वो ऐसी नीतियां क्यों बनाएंगे कि जिससे कि उनको कुछ नुकसान हो।
11 दोषी रिहा हुए हैं बिल्किस बानो केस में। अरे शर्म आनी चाहिए, ये बलात्कारी थे, इनको हम मिठाइयां खिला रहे हैं, इनको हम फूल माला पहना रहे हैं। वो तो धन्य है वो सुप्रीम कोर्ट इस देश में है नहीं, साले इस देश को रोड पे लाके खड़ा कर दो। तो सर आपने समस्याएं तो बहुत बता दी, आपके पास कोई समाधान है क्या? इस पर मैं दो सलाह दे सकता हूं, अगर हम अनुसरण करते हैं सब मिलकर तो शायद फायदा हो। पहला है पारदर्शिता को लेकर, खासकर पीपीपी मॉडल में, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पूरी दुनिया में अच्छे से काम कर रहा है, लेकिन जब यह मॉडल भारत में आया तो लूप होल आ गए इसमें। दिखने में वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है, पर वास्तव में भारत में पीपीपी का मतलब है पापी पेट को पालना, ठेकेदारी व्यवस्था है इसमें। और सामान्यतः जब सरकार के पास पैसे कम होते हैं, सरकार कोई बड़ा प्रोजेक्ट लाना चाहती है तो प्राइवेट लोगों की भागीदारी कर लेती है, जिससे सरकार का पैसा बच जाए और काम भी हो जाए। पर सरकार यह प्रोजेक्ट किसी ना किसी को तो देगी, सामान्यतः मंत्रियों के करीबियों को या उनके दोस्तों को मिलता है, जिसमें कमीशन बंधा होता है। तो इस कमीशन से उस पीपीपी मॉडल में कई सारे लूप होल आ जाते हैं, जिस लूप होल के चलते अगर जो स्ट्रक्चर बना है वो कमज़ोर रह जाता है तो सरकार भी उन पर कार्रवाई नहीं कर सकती, क्योंकि सरकार भी उसमें इन्वॉल्व होती है। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सभी पीपीपी मॉडल में इस प्रकार का लूप होल है, कुछ पीपीपी मॉडल बहुत अच्छे सक्सेस भी हुए हैं। अब ये जो नाव डूबी है, इसमें जो कंपनी है जिसने झील के संरक्षण की बात की है, वो बोल देगा कि पब्लिक कंपनी की गलती है, पब्लिक वाले बोल देगा उनकी गलती है, स्कूल वाला बोलेगा उनकी गलती है। तो इस प्रकार से जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो एक दूसरे के ऊपर ट्रांसफ़र हो रही है और इस प्रकार का प्रोसेस चलता रहेगा, कोर्ट कचहरी होती रहेगी, आदमी भूल जाएगा, फिर प्रोसेस खत्म हो जाएगी। इसमें सीधा सा है कि अगर आप ठेका ले रहे हो, मैं थर्ड पार्टी को नहीं जानता, इसमें कोई भी प्रॉब्लम होगी आप जिम्मेदार हैं और आपकी संपत्ति कुर्की कर दी जाएगी, आपका लाइसेंस रद्द कर दिया जाएगा। ऐसी व्यवस्थाएं किताबों में व्यवहारिकता में नहीं हो पाती, क्योंकि इसमें इन्वॉल्वमेंट सरकार का भी होता है। और हमें मालूम है भारत का अधिकांश मंत्री तो भ्रष्टाचार है, बिना कमीशन के तो यहाँ एक साइन नहीं हो सकता, पटवारी से तुम साइन करा लो मान जाऊंगा। ये हकीकत है, आदर्श वाली बातें नहीं है। दूसरा यह है कि हमें खुद से अपने अधिकारों को जानना होगा, हमें माई बाप माई बाप बोलना बंद करना होगा। भले ही आप कितने गरीब हैं, याद रखना कि सपोज करो आप सरकारी हॉस्पिटल में गए तो आप अपने दिमाग में ये रखना कि ये हॉस्पिटल मेरा ही है। सर हमने तो पैसा नहीं दिया, आपने दिया है टैक्स के रूप में। सर हम तो इनकम टैक्स नहीं भरते हैं। अरे आप इनडायरेक्ट टैक्स भरते हो, यहाँ सुई से लेके हवाई जहाज तक आप कुछ भी खरीदो, आपने भारत सरकार को टैक्स दिया है और उसी टैक्स के पैसे से वो अस्पताल बना है। तो जब उस अस्पताल में आप प्रवेश करो तो ये मानो कि हमारी संपत्ति है।
और डॉक्टर से जब मिलो सम्मान में हाथ जोड़ो, बात अलग है क्योंकि डॉक्टर भगवान होता है, पर डॉक्टर अगर अकड़ दिखा रहा हो तो उससे बोलना कि तुम्हारा पेमेंट हमारे टैक्स से आ रहा है। ऐसे कलेक्टर से मिलो तो बहुत सम्मान से मिलो। आजकल के जो कलेक्टर हैं फैशन में आ गए हैं, रील बनाने लगे हैं, अपने आप को शो ऑफ करने लगे हैं, काम धाम कम कर रहे हैं। कई तो मैंने देखे हैं तहसीलदार, SDM वगैरह वगैरह, कोई किसी को औकात दिखा रहा है, कोई किसी को थप्पड़ मार रहा है। ये सब जो अंदर से घृणा आ रही है, जैसे मैंने एक टीटी को देखा, उसने थप्पड़ मार दिया एक लड़के को, तो वो घृणा है गरीबों के प्रति। ये जो ऊपर तानाशाह बैठे हुए हैं, आपको अधिकार होना चाहिए कि टीटी टिकट चेक करता है, थप्पड़ नहीं, उठा के कूट दो वहीं पे उसको। यही हो सकता है आत्मसम्मान का मतलब आत्मसम्मान, थप्पड़ क्यों मारा? तो आप कानून से, हमें जब तक कानून की जानकारी नहीं होगी इसी प्रकार से हमारा शोषण होता रहेगा। हमें ध्यान रखना चाहिए कि पुजारी का काम होता है मंदिर में पूजा करना, मौलवी का काम होता है दरगाह की देखरेख करना, टीचर का काम होता है पढ़ाना, नेताओं का काम होता है राष्ट्र का निर्माण करना। राष्ट्र का निर्माण का मतलब सड़क बनाओ, स्कूल बनाओ, पुल बनाओ, नौकरी दो, घर बनाओ, हॉस्पिटल बनाओ, पर बन कुछ और रहा है। मंदिर बनाना सरकार का काम नहीं है, मस्जिद बनाना सरकार का काम नहीं है। अब अगर सरकार मंदिर मस्जिद में व्यस्त हो जाएगी बनाने में, तो फिर इस प्रकार से नाव पलटेंगे, हमारे बच्चे मरेंगे, क्योंकि सरकार को जो काम करना था वो नहीं कर पा रही है। सरकार का ध्यान बट गया ना। मैं ये तो नहीं कह रहा हूँ सरकार बिल्कुल काम नहीं कर रही है, पर सरकार का ध्यान अब मंदिर मस्जिद की तरफ जा रहा है, जो कि नहीं जाना चाहिए था। मंदिर मस्जिद के लिए अपने अपने धर्म गुरु हैं, खूब पंडाल लगते हैं, खूब प्रवचन होते हैं, खूब भाषण होते हैं। तो मेरे हिसाब से ये होना चाहिए, मेरा व्यक्तिगत है। बाकी नाराजगी तो सिस्टम से रहेगी, बच्चे मरे हैं, अब वो अंदर से भड़ास तो जो मेरी थी वो निकलने से हो भी क्या जाएगा। ये दुर्घटना रुकने वाली नहीं जब तक हम लोग जागरूक नहीं होंगे। सरकार को दोष देने से कोई मतलब नहीं है, हम सबको जागरूक होना पड़ेगा। जागरूक होइए, इस देश को आगे ले जाइए। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।